नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर Ajai Bhambi और हम बताने जा रहे हैं 25 तारीख का भविष्यफल। हमारी पहली राशि है मेष यानी एरीस। आज का दिन बहुत अच्छा है। रुके हुए कार्यों के बनने का अपार हर्ष होगा। कोई ऐसा समाचार भी प्राप्त हो सकता है जिससे आपकी ना केवल बहुत सारी समस्याएं हल होंगी बल्कि कुछ नई संभावनाएं भी प्रबल होंगी। यात्रा का योग बन रहा है, आप विदेश भी जा सकते हैं और विरोधियों के जो षड्यंत्र हैं वो आपके खिलाफ असफल रहेंगे। और कुल मिलाकर आज का दिन बहुत ही सहायक दिन है और किसी खास कार्य के बनने का अपार हर्ष होगा। आपका शुभ रंग है हरा। अगली राशि है वृष यानी टॉरस। व्यर्थ की उलझनें बढ़ेंगी। कार्यों के बनने में कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। जोखिम संबंधी कार्यों से स्वयं को दूर रखना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसलिए पूंजी निवेश संबंधी जितने भी निर्णय हैं उन्हें अचानक या जल्दबाजी में ना लें। ऐसी कोई स्थिति पैदा हो तो उन लोगों से अवश्य परामर्श लें जिन लोगों से आपको किसी बात की उम्मीद रहती है कि यार ये इन लोगों से अगर बात करेंगे तो ये हमको निश्चित मदद प्रदान करेंगे। थोड़ा धैर्य रखेंगे, संयम रखेंगे तो दिन भी आसानी से गुजर जाएगा। आपका शुभ रंग है लाल। अगली राशि है मिथुन यानी जेमिनी। बेहतरीन दिन है। किसी नई पार्टनरशिप में या एसोसिएशन में प्रवेश कर सकते हैं और आपके मनोबल में वृद्धि होगी। नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में जो भी आप प्रयत्न करेंगे उनमें बहुत अच्छे परिणाम आपको प्राप्त होंगे। आपके मनोबल में वृद्धि होगी और पारिवारिक वातावरण खुशहाली लिए रहेगा। और अगर ज़मीन जायदाद संबंधी कोई निर्णय लेना चाहते हैं तो उसके लिए भी आज का दिन बहुत अच्छा है। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता देखने को मिलेगी। आपका शुभ रंग है सलेटी। अगली राशि है कर्क यानी कैंसर। अगर कोई मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा है, उसका फैसला आने को है तो यह फैसला आपके पक्ष में रहेगा और जितने भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वे चाहकर भी आपको ना नुकसान पहुंचा पाएंगे बल्कि आप उनसे बहुत आगे बढ़ेंगे। आपका मनोबल काफ़ी ऊंचा रहेगा। यात्रा का योग बन रहा है और यह यात्रा आपके लिए काफ़ी सुलभ और सुखद रहेगी। नौकरी व्यवसाय के क्षेत्र में भी अनुकूल स्थितियां निर्मित होंगी और जिन कार्यों में आप प्रवेश करेंगे उनमें भी अच्छी सफलता मिलने की पूरी पूरी संभावना है। शुभ रंग है पीला। अगली राशि है सिंह यानी लियो। बेहतरीन दिन है। जो लोग लेखन, साहित्य, कला, संगीत, सिनेमा आदि से संबंध रखते हैं वे अपनी प्रतिभा के बल पर आगे बढ़ने में पूरी तरह से सफल रहेंगे।
और आपके जो निर्णय होंगे आज जो आप लेंगे वो काफ़ी दूरगामी परिणाम देने वाले होंगे और इन निर्णयों से आपको ऐसा लगेगा कि जो एक समस्या थी या जो एक बात हमको करना चाहिए थे पहले, आज हम कर पा रहे हैं, उसकी भी आपको प्रसन्नता होगी। जो लोग आपसे जुड़े हुए हैं वे भी इस आपके निर्णय से काफ़ी उनको भी काफ़ी लाभ होगा। कुल मिलाकर आज का दिन अच्छा है और इसका अवश्य लाभ उठाना चाहिए। कोई नया प्रेम प्रसंग भी प्रारंभ हो सकता है। आपका शुभ रंग है सलेटी। अगली राशि है कन्या यानी वर्गो। व्यर्थ की उलझनें बढ़ेंगी। डोमेस्टिक सिचुएशन थोड़ी आपके पक्ष में नहीं रहेगी। किसी बात या स्थिति को लेकर मन खिन्न हो सकता है और ऐसी कोई स्थिति आए तो धैर्य और संयम जितना काम लेंगे वो आपके लिए ज़्यादा सुखद रहेगा। और विरोधियों के षड्यंत्र भी आपके खिलाफ सक्रिय हो सकते हैं, इसलिए ध्यान रखना चाहिए। और ख़ासतौर से जो आपका कार्यप्रणाली है या जो आपका कार्यक्षेत्र है या नौकरी आदि है, वहाँ कुछ विरोध भी आपके खिलाफ पनप सकता है, तो विशेष ध्यान रखने की ज़रूरत है। धैर्य और संयम को बनाए रखें और थोड़ा अलर्ट भी रहें। आपका जो शुभ रंग है वो है नीला। अगली राशि है तुला यानी लीब्रा। अच्छा दिन है, संपर्क के दायरे का विस्तार होगा। सोच समझ के निर्णय जो भी लेंगे उसमें आपको बहुत सहूलियत रहेगी। कम्युनिकेशन के माध्यम से भी काफ़ी आपको एक नई सोच या नई स्थिति निर्मित होगी और यह जो स्थितियां बनेंगी ये आपको आगे बढ़ाने में पूरी तरह से सहायक होंगी और पीछे जो भी अवरोध थे, जो भी मुश्किलें थी, उनसे आपको निजात प्राप्त होगी और आप भी बड़े मनोयोग के साथ अपने कार्यों में जुटेंगे और उनका आपको पर्याप्त मात्रा में लाभ भी होगा। आपका शुभ रंग है गुलाबी। अगली राशि है वृश्चिक यानी स्कॉर्पियो। धन के क्षेत्र में जो भी आप प्रयास करेंगे उनमें आशातीत सफलता प्राप्त होगी। अगर आप ऋण लेने के इच्छुक हैं या बैंक से, वित्त संस्थान से या किसी और जगह से, वो आपको आसानी से प्राप्त होगा। रुके हुए धन के मिलने की भी पूरी पूरी संभावना है। आय का कोई नया स्रोत भी निर्मित हो सकता है। पारिवारिक सुख में वृद्धि होगी और परिवार में उत्सव का सा माहौल देखने को मिलेगा। आपका जो शुभ रंग है वो है डार्क ब्लू। अगली राशि है धनु यानी सेक्रेटेरियस। बहुत ही बेहतरीन दिन है। बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ आप अपने कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। जिस भी कार्य में आप रुचि लेंगे वो कार्य आपके मन माफिक बनता रहेगा। उससे संबंधित जो भी आपको उपक्रम चाहिए या जो भी नीड होती है वो कहीं ना कहीं से आपको प्राप्त होती रहेगी। मित्र भी आपको सहयोग प्रदान करेंगे, उनके सहयोग से आपको सफलता प्राप्त होगी और कोई नया प्रेम प्रसंग भी प्रारंभ हो सकता है। कुल मिला के आज का दिन अच्छा है। आपका जो शुभ रंग है वो है भगवा। अगली राशि है मकर यानी कैप्रिकॉन। थोड़ी उलझनें बढ़ेंगी, व्यर्थ की चिंताएं भी होंगी, उस चिंताएं कुछ काफ़ी लाजमी होंगी, ध्यान रखिएगा। जो व्यर्थ की चिंताएं उनको तो छांट दीजिएगा और जो चिंताएं महत्वपूर्ण हैं या उनका कोई उपाय करना है तो उपाय समय रहते करना चाहिए। पूंजी निवेश आदि कार्यकलापों के लिए आज का दिन बिल्कुल माकूल नहीं और अपने को इन सब संकटों से या झंझटों से जितना दूर रखेंगे वो आपके लिए अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति भी थोड़ा आपको चैतन्य रहना चाहिए। आपका शुभ रंग है ग्रीन। अगली राशि है कुंभ यानी एक्वेरियस। लाभजन्य स्थितियां निर्मित होंगी, नए लोगों से भेंट मुलाकात होगी और ये लोग आपके लिए काफ़ी कारगर सिद्ध होंगे। समस्याओं से निजात प्राप्त होगी और जो भी आपका एम्बिशियस प्रोजेक्ट हैं उनमें आपको लगेगा कि एक सहूलियत का वातावरण निर्मित हो रहा है और नए लोगों से मुलाकात होगी। ये मुलाकात भी काफ़ी अच्छी होगी। धन की दृष्टि से आज का दिन बहुत अच्छा है और कोई बड़ा प्रोजेक्ट या बड़ी जिम्मेदारी आपको मिल सकती है, इसकी पूरी पूरी संभावना है। आपका जो शुभ रंग है वो है ब्राउन। अगली राशि है मीन यानी पाइसेस। नौकरी व्यवसाय आदि के क्षेत्र में अनुकूल वातावरण निर्मित होगा। अधिकारियों के साथ अच्छा तालमेल देखने को मिलेगा। अगर आप व्यवसाय में हैं तो आपको लगेगा कि अब व्यवसाय पहले से काफ़ी चैलेंजिंग हो रहा है, लेकिन इन चैलेंजेस का आप बहुत बढ़िया से सामना करेंगे और इसमें आपको बहुत अच्छी सफलता भी प्राप्त होगी। नए लोग मिलेंगे, नए लोग भी आपके लिए काफ़ी रोचक सिद्ध होंगे और पारिवारिक वातावरण उत्साहवर्धक रहेगा एवं परिवार के लिए भी आप कुछ करने का मन बनाएंगे, उससे भी एक सुखद स्थिति चारों तरफ निर्मित होगी। आपका शुभ रंग है सफ़ेद।